हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 08 का जून 2022 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने से हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। किस तरह के बेनिफिट मिलते हैं उसके बारे में अगर हम थोड़ा सा डिस्कस करें तो दोस्तों, अगर आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करोगे, आप ये कह सकते हो कि आप उतने ज़्यादा अच्छे तरीके से अपना सिलेबस को कवर कर रहे हो, उतने ज़्यादा अच्छे तरीके से आप नंबर स्कोर करने की ओर बढ़ रहे हो। ठीक है, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने का बेनिफिट क्या होता है? तो सबसे बड़ा बेनिफिट ये होता है कि आपको किसी भी क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, जो चैप्टर में से क्वेश्चन पुटअप किए गए हैं उसके पैटर्न क्या बन सकते हैं, किस तरीके से क्वेश्चन को घुमाकर पूछा जाता है, वो आपको समझ में आ जाता है। आपने बचपन से कई बार सुना होगा, यार क्वेश्चन बड़ा घुमाकर आया, समझ में नहीं आया, इसलिए आंसर गलत लिख दिया। ठीक है, तो जो घुमाकर लिखने का तरीका होता है ना, वो आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करोगे उतने अच्छे तरीके से आपको समझ में आता है। दूसरी चीज़ ये रहता है कि आपको एक आइडिया मिल जाता है कि मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन कौन से हैं, सबसे ज़्यादा बार रिपीट कौन से क्वेश्चन हो रहे हैं, ये भी आपको समझ में आ जाता है। जिसके बाद एक लिस्ट बनते चले जाती है कि हाँ देखो ये वाला क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, हर साल आ रहा है, मतलब इस साल भी आने के चांसेस हैं। तीसरी चीज़ क्या रहता है कि एक आपको ये भी आइडिया लग जाता है कि अच्छा ये वाला क्वेश्चन ना बार बार रिपीट हो रहा है, ये वाला क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जा रहा है, शायद ये वाला क्वेश्चन इस चैप्टर में का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको एक आइडिया मिल जाता है कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं। आखिर बार बार क्या होता है ना, हम कई बार बचपन में बोलते थे कि सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे निशान लगा दो, तो यहाँ पे हमें दूसरे को कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जितने ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को हम सॉल्व करेंगे उतने अच्छे तरीके से हमें पता चलेगा कि रिपीटेड क्वेश्चन कौन से हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से हैं और सबसे ज़्यादा पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन क्या आ रहा है, ये हमें समझ में आ जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है क्वेश्चन पेपर के अंदर में, जो हमें देखना चाहिए, हमें समझना चाहिए। अगर हम किसी भी क्वेश्चन का पैटर्न जान गए कि इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो हम ईजिली आंसर दे सकते हैं। कई बार क्या होता है, क्वेश्चन पूछता कुछ और है और आंसर हम कहीं कुछ और देते हैं और एमए में उसी के नंबर कटते हैं। और कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर मैंने बहुत अच्छे से लिखा था, बहुत ज़्यादा लिखा था, फिर भी नंबर कट गए। ठीक है, तो ये भी एक रीज़न रहता है। दोस्तों, यहाँ पे मैं एक और सजेशन देना चाहूँगा आप सभी व्यूवर्स को जो भी हमें देख रहे हैं इस समय। ऑलमोस्ट आप ये कह सकते हो कि पाँच से अगर सात साल का आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हो एमए के अंदर में, IGNOU के अंदर में, किसी भी सब्जेक्ट का, MA History के अंदर में किसी भी सब्जेक्ट का पाँच से सात साल के क्वेश्चन पेपर को उठाकर अगर आपने सॉल्व कर दिया तो आप ये कह सकते हो कि आप ईजिली 90% स्कोर कर सकते हो, ईजिली अपना 90% सिलेबस कवर कर सकते हो। ठीक है, विदाउट एनी डाउट। और बहुत सारे Students ने कवर किया है हमारे The E Nub के ऊपर में, जो हमारा चैनल है जिसके ऊपर आप ये वीडियो देख रहे हो, वहाँ पे हर एक सब्जेक्ट का एमए क्या पाँच साल की वीडियोस डली हुई हैं, पाँच साल के क्वेश्चन पेपर की सॉल्व वीडियोस डली हुई हैं। आपको पैटर्न बताया गया कि किस तरीके से आंसर को लिख सकते हो, क्या आंसर बन सकता है। तो अगर आप एक वीडियो पे टाइम देते हो ना, तो आप दो ढाई घंटे का वीडियो है, अगर दो ढाई घंटे दिए तो आप ये कह सकते हो कि नाइन्टी परसेंट सिलेबस आप कवर कर सकते हो। अच्छे नंबर लाने के लिए मैं सजेशन जरूर दूंगा आप सभी व्यूअर्स को कि आप उन वीडियोस को जरूर देखें। उन वीडियोस को देखने के लिए आपको The E Nub चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और साथ ही में हमारे The E Nub चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा, मेंबरशिप लेनी पड़ेगी। चलिए हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन ऑफ द को introduction of the question paper करते हैं।
MHI 08 का क्वेश्चन पेपर है, ठीक है, जून 2022 का क्वेश्चन पेपर है। History of ecology and environment हमारे बुक का नाम है। तो ये जो बुक है बहुत ज़्यादा इजी है। इसके अंदर में भारत के अंदर में पर्यावरण की क्या परिस्थिति है, किस तरह का इन्वायरमेंट स्वरूप है भारत का, उसके बारे में हमें पढ़ना है। हिस्ट्री क्या है इन्वायरमेंट की, उसको पढ़ना है। इस बुक को हम ईजी बुक भी कह सकते हैं, बहुत ईजी है। इसलिए ईजी है क्योंकि आप जो भी पॉइंट्स को पढ़ोगे, जो भी टॉपिक को पढ़ोगे, आप इजीली रिकनेक्ट कर पाओगे अपने सोसाइटी के साथ में, अपने इन्वायरमेंट के साथ में, ठीक है। इसी कारण से भी ये ईजी मानते हैं इसको। तीसरी चीज़ ये है कि इस क्वेश्चन पेपर को बाकी क्वेश्चन पेपर की तरह तीन घंटे का टाइम मिला है करने के लिए। सौ नंबर का आपको क्वेश्चन पेपर है, पर क्वेश्चन बीस नंबर का आता है। फाइव क्वेश्चन को सॉल्व करना है, दो सेक्शन में बटा होता है, सेक्शन वन, सेक्शन टू, और हर एक सेक्शन में से आपको दो क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है, मतलब एक में से दो, एक में से तीन, आपके पांच क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। टोटल सौ नंबर आपके कंप्लीट। इस पूरे क्वेश्चन पेपर के अंदर में जो सबसे मेन चीज़ आपको अपना फोकस रखना है, ध्यान रखना है, जिससे आपका नज़र नहीं हटना चाहिए, वो ये है कि 500 वर्ड लिमिट के अंदर में ही हर एक क्वेश्चन का आंसर होना चाहिए, उससे ना ज़्यादा ना उससे कम। 500 वर्ड लिमिट को आपको लेके चलना है और उसके अंदर में अगर लिखोगे तो ही आपको अच्छे नंबर मिल सकते हैं। चलिए हम अपना क्वेश्चन पेपर स्टार्ट करते हैं और समझते हैं डिटेल में कि क्या क्वेश्चन कह रहा है हमारा। तो सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन आता है, हमारा पहला क्वेश्चन आता है कि औपनिवेशिक काल में पर्यावरण ऐतिहासिक लेखन की प्रकृति की चर्चा कीजिए। अब देखो, जब इस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं हम, जब अंग्रेज हमारे घर में आ रखे थे, जब हमारे हम उपनिवेश थे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के, ब्रिटेन के उपनिवेश थे हम, जब उसकी मैं की बात कर रहे हैं, तो उस समय पर्यावरण को लेकर काफ़ी सारे चेंजेस हुए, काफ़ी सारे परिवर्तन हुए। तो उस परिवर्तनों को दिखाने के लिए इतिहास लेखन की शुरुआत हुई, ठीक है। उनको लिखा जाने लगा कि किस तरह से चीज़ें क्या इम्पैक्ट कर रही है, कैसे चीज़ें लिखी जा रही है। तो जो भी राजा महाराजा होते थे वो लिखवाते थे, या अंग्रेजों द्वारा उनको अपॉइंट किया जाता था, या जो स्वतंत्र अधिकारी हुआ करते थे वो उन सब चीज़ों को लिखा करते थे। तो उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं कि औपनिवेशिक काल में पर्यावरण ऐतिहासिक लेखन की प्रकृति पर चर्चा करेंगे कि किस तरह से लिखा जाता था। देखो, कई सारे इतिहासकारों के नाम यहाँ पे आने वाले हैं, तो आपको नाम याद करके चलना है, जिससे आप उन नामों को लिखोगे तब अच्छे से आप एक्सप्लेन कर पाओगे। तो सबसे पहले जो नाम आते हैं, अजय सरकारिया का नाम आता है, ठीक है, अजय सरकारिया। अजय सरकारिया एक इतिहासकार के तौर पर जाने गए। इन्होंने आदिवासियों का मुद्दा उठाया, ठीक है। इन्होंने ये बोला कि आदिवासियों तथा राज्य के बीच में जो है विरोधाभास की स्थिति देखने के लिए मिलती है। राज्य का जो नियंत्रणकारी प्रक्रिया था उसके ऊपर ये प्रकाश डालने की कोशिश करते हैं कि किस तरह से राज्य आदिवासियों पर नियंत्रण करता है। आदिवासियों को जंगली तथा आदिम के समस्त समक्ष माना गया, ठीक है। जो जंग आदिवासी जो भी थे, आदिवासी लोग जो जंगलों में रहा करते थे उनको जंगली कहा गया, या फिर आदिम मतलब जो आदिमखोर होते उनकी तरह ये देखा गया। स्थायी कृषि सभ्यता, ठीक है, जो जो कृषि व्यवस्था था, सभ्यता था, उसके समकक्ष मानने की प्रकृति रही है, मतलब उसके पूरी जो व्यवस्था था कृषि के आसपास चलती है, ये मानकर ये चलते हैं। और जो आदिवासी लोग थे कृषि व्यवस्था से दूरी रहते थे, ये भी यहाँ पे दिखाने की कोशिश की गई है। राज्य तथा आदिवासियों के मध्य जो था आधारित व्यवस्था का अवशोषण था, ठीक है। वहाँ पे जो जैसे राज्य के अंदर में जो व्यवस्था है और जो आदिवासी लोग हैं जो उनकी व्यवस्था है, दोनों के अंदर में काफ़ी अंतर देखने के लिए मिलता है, ठीक है, एक जैसी चीज़ें देखने के लिए नहीं मिलती है। तो अजय सरकारिया ने यहाँ पे जो आदिवासी लोग जो जंगल में रह रहे हैं और राज्य जो जहाँ पे राज्य का नियंत्रण है, जहाँ पे एक व्यक्ति का नियंत्रण है, उसके बारे में स्थिति को यहाँ पे बताया है कि किस तरह से पर्यावरण स्थिति रही होगी। तो जहाँ पर नॉर्मली ये डिफाइन करने की कोशिश करते हैं कि जो आदिवासी लोग हैं और राज्य जो जिस राज्य के आसपास में वो पढ़ रहे हैं उनके बीच में विरोधाभास की स्थिति रहती है। राज्य नियंत्रणकारी नियंत्रणकारी प्रक्रिया के अंदर में चलता है, जिसके अंदर में क्या होता है कि राज्य अपना नियंत्रण स्थापित करने की कोशिश करता है जंगलों के ऊपर में, पर्यावरण के ऊपर में। इन चीज़ों के कारण से क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट जैसी स्थिति बनने की संभावना रहती है, ठीक है। दूसरे यहाँ पे इतिहासकार आते हैं शिवराम कृष्णन करके, ठीक है। यहाँ पे दूसरे इतिहासकार आते हैं शिव शिवराम कृष्णन शिवराम कृष्णन करके आते हैं। ये 19वीं शताब्दी में ब्रिटिश सरकार के कानूनों पर विवाद जो चल रहा था, किस तरह के कानून बनाए गए, क्या विवाद चल रहा था, उसको लेकर यहाँ पे ये प्रकाश डालने की कोशिश करते हैं। कौन से कानून लाए गए थे ब्रिटिश सरकार के द्वारा? तो वन कानून लाया गया था, सामाजिक कानून लाया गया था, आर्थिक कानून लाया गया था, पर्यावरण संबंधित कानूनों के विवाद को लेकर इन्होंने प्रकाश डाला। प्राकृतिक संसाधनों पर लागू होने वाले विरोधाभासी स्वार्थों को इन्होंने दर्शाया कि किस तरह से प्राकृतिक संसाधन जो थे उसके ऊपर में कानून लागू किया गया। तो कानून क्यों लागू किया गया था? देखो, ईस्ट इंडिया कंपनी को जब हम जिस टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं वो 19वीं शताब्दी का टाइम पीरियड है, ठीक है। तो उस टाइम पीरियड में क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी को भी पर्यावरण की जरूरत ज़्यादा पड़ने लगी, क्योंकि उस टाइम पीरियड पे औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हो चुकी थी। औद्योगिक क्रांति की शुरुआत में लकड़ों की जरूरत थी, पेड़ पौधों की जरूरत थी, बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों की जरूरत थी, खनिज पदार्थों की जरूरत थी। तो उसके लिए क्या हुआ, जंगलों की कटाई करना शुरू कर दिया गया, ठीक है। जो कच्चे लक्कड़ होते तो उनकी जरूरत पड़ने लगी, तो उसके लिए जंगलों की कटाई करना शुरू कर दिया गया। और आदिवासी लोग थे वो कहाँ पे रहते थे, तो जंगलों में ही रहते थे। तो उसको लेकर वो कानून लाया गया जिसमें वन को प्रबंधित कर दिया, संरक्षित कर दिया गया। एक तरह से ये बोला गया कि इसके अंदर में दूसरे लोग नहीं जा सकते। अपने स्वार्थ को इंपॉर्टेंस दिखाते हुए, मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी क्या उसकी जरूरत है ना, तो उसने अपने स्वार्थ को इंपॉर्टेंस दिखाते हुए जंगलों पर रोक लगा दिया, ठीक है, जिसके कारण से कई तरह के कानून लाए गए। और उस कानून के कारण से जो आदिवासी लोग थे जो जंगलों में रह रहे थे और जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अधिकारी थे उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हमें देखने के लिए मिलती है, ठीक है, जिसे वन कानून के तौर के तौर पे दर्शाया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हम बात करते हैं प्राकृतिक संसाधनों के पर अधिकार जताने के लिए अलग अलग समुदाय, अनेक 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 समुदाय वहाँ पे उठकर आते हैं, ठीक है, जो अलग अलग तरीके से अपना उस पर अधिकार जमाते हैं। जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी है वो ये अधिकार जमाते हैं कि भैया हम इंडिया पर रेगुलेट कर रहे हैं, हम रूल कर रहे हैं, तो इस पर जो राइट बनेगा किसका बनेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी का बनेगा, वो इस तरीके से दिखाते हैं। जो वहाँ पर राजा महाराजा होते थे, जो किंग हुआ करते तो वो भी इसी तरह से दिखाते हैं कि भैया मैं यहाँ का राजा हूँ, तो मैं जो जंगल में रह रहे हैं लोग वो कहते हैं यार मैं जंगल में मेरा तो पूरा पूर्वज रह रहा है तो ये जंगल मेरा। तो इस तरह के जो अधिकारों को लेकर कॉन्फ्लिक्ट हो रहा था, इसके कारण से बात बढ़ती गई और कई तरह के कानून व्यवस्था लाया गया, ठीक है, जंगलों से उन लोगों को हटाने की कोशिश की गई और आज भी देखोगे तो कहीं ना कहीं जगह पे इस तरह से आदिवासियों को जंगलों से हटाया जाता है।
तीसरे यहाँ पे इतिहासकार आते हैं रवि रंजन करके, ठीक है, रवि रंजन करके। तो रवि रंजन के द्वारा भी यहाँ पे बोला गया औपनिवेशिक नीति में विद्यमान थे, औपनिवेशिक नीति विद्यमान थी जिसकी आंतरिक विभाजन के को स्पष्ट रूप से उजागर किया गया। किस तरह का औपनिवेशिक नीति है, किस तरह से औपनिवेशिक नीति मतलब क्या, अंग्रेजी सरकार की जो नीति थी उपनिवेश काल की जो दौरान में जो भारत के ऊपर को ले, भारत को लेकर जो नीति बनाई गई जिसे हम औपनिवेशिक नीति बोलते हैं। औपनिवेशिक नीति के अंदर में जो आंतरिक विभाजन था, किस तरह से उसको डिवाइड किया जा रहा था, ठीक है, उसको स्पष्ट करने के लिए, स्पष्ट करके उजागर करने का कोशिश किया रवि रंजन ने, ठीक है। ये भी एक भारतीय इतिहासकार के तौर पे जाने गए। 1920 से लेकर 1950 के अंदर में, ठीक है, 1920 से लेकर 1950 के अंदर में औपनिवेशिक कृषि परिस्थितियों को संबंधित मुद्दे जो थे वो लोगों के सामने उन्होंने रखे कि किस तरह के मुद्दे थे कृषि को लेकर, औपनिवेशिक कृषि परिस्थिति को लेकर। परिवर्तनशील कृषि एवं भू संरक्षण से जुड़े मुद्दे भी उन्होंने लोगों के सामने रखे कि किस तरह से कृषि के अंदर में परिवर्तन हो रहा है और जमीनों को संरक्षण के लिए, जमीनों भू संरक्षण के लिए, भू रक्षण भू संरक्षण के लिए किस तरह के मुद्दे थे वो लोगों के सामने रखे। जनसंख्या वृद्धि तथा अत्यधिक पशुचारण से भी वनों को नुकसान पहुंच रहा था, इसके ऊपर भी उन्होंने आवाज उठाया। जनसंख्या वृद्धि, जैसे आप देखो जनसंख्या वृद्धि का टॉपिक आया तो मुझे थोड़ा सा हंसी आ गया। इसका रीज़न ये है कि अभी भारत जो है यूएनओ की एक रिपोर्ट आई जिसके अनुसार भारत विश्व का सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री बन गया है, ठीक है, बन जाएगा, बन गया है जो भी है, ठीक है, मतलब वो हमने चीन को पीछे छोड़कर सबसे ज़्यादा आबादी वाले देश बन चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि जो रवि रवि रंजन जी थे जो इतिहासकार, उन्होंने जनसंख्या जब वृद्धि हो रहा था तो जनसंख्या वृद्धि हो रहा है तो लोग कहाँ रहेंगे, तो भाई जंगलों को काटना शुरू किया गया। जंगलों को काटेंगे तो क्या होगा, जंगलों का नुकसान होगा, पर्यावरण का नुकसान होगा, ठीक है। तो इसके ऊपर में उन्होंने आवाज़ उठाया। अब देखो जनसंख्या वृद्धि हो गया, पेड़ काटे गए, तो पेड़ काटने का रीज़न क्या भैया कि कृषि भी तो करना पड़ेगा, तो कृषि कहाँ करोगे, तो जंगल में थोड़ा ना कृषि हो सकता है, तो उसके लिए भी पेड़ को काटा जाएगा। तो उसके कारण से भी इन चीज़ों के ऊपर में उन्होंने टिप्पणी करी, इनकी चीज़ों ऊपर में भी उन्होंने आवाज़ उठाया, प्रकाश डाला, ठीक है। यहाँ पे आवाज़ उठाना, टिप्पणी करना, प्रकाश डालना, इसका मतलब ये है कि उन्होंने इन चीज़ों के ऊपर में लिखा, ठीक है, उन्होंने इनके ऊपर में प्राकृतिक रूप से चर्चा करा, ठीक है। ये ये नहीं है कि आंदोलन करने लगे, केजरीवाल की तरह धरना देने लगे, यहाँ पे इसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पे कहते हैं कि जनसंख्या वृद्धि तथा अत्यधिक पशुचारण, जो ज़्यादा से ज़्यादा पशु को चराया जा रहा था जंगलों के अंदर में, खेतों के अंदर में, उससे भी पर्यावरण के ऊपर में, वनों के ऊपर में एक नुकसान पहुंच रहा था, इंपैक्ट पड़ रहा था, ठीक है। एक व्यवस्थित वन संरक्षण नीति की आरंभ करने की घोषणा की गई उसके बाद में अंग्रेजी सरकार के द्वारा में कि किस तरीके से एक वन नीति लाई जाए जिसमें सभी तरह के वनों को रखा जाए और उसको बांटा जाए। तो वनों को तीन भागों में बांटा गया, ठीक है, जिसमें अलग अलग तरीके से कैटेगरी में तीनों तीन हिस्से में वन वन को बांट दिया, जो जंगल थे उनको तीन हिस्सों में बांट दिया गया और हर एक हिस्से की इंपॉर्टेंस थी कि ये वाला संरक्षित है, ये असंरक्षित है। संरक्षित वाला कि, किसी के आ, मतलब गवर्नमेंट के अंडर कंट्रोल में, जिसमें कोई भी कटाई छटाई नहीं हो सकती है। असंरक्षित वाला अलग हो गया, ठीक है। तीसरा वाला क्या हो गया, आम जनता के लिए हो गया कि जो भी काट पीट जो भी करना है कर सकते हो उसके अंदर में। तो इस तरीके से वनों को बांटा गया, ठीक है, नए कानून के तरह में सजा लाया गया, उसके अंदर में जुर्माना लाए गए, तो अलग अलग तरह के प्रावधान यहाँ पे ऐड किए गए जो कानून व्यवस्था लाया गया था। कुछ इतिहासकार और भी आते हैं जो इनके बारे में बोलते हैं, क्या नाम है, तो बसंत सबरवाल, ठीक है, बसंत सबरवाल हो गए, दिव्य भानु सिंह हो गए, महेश रंगराजन हो गए। तो इस तरह करके कई सारे इतिहासकार हैं जो इनके ऊपर में उन्होंने टिप्पणी करी है, तो आप इनको एक्सप्लेन करके आप बता सकते हो और आपके बुक में बहुत अच्छे तरीके से दिया हुआ है। इस क्वेश्चन का अगर आंसर लिखते हो आप नॉर्मली, तो आप करोगे क्या, सबसे पहले तो पर्यावरण का ऐतिहासिक लेखन की जो प्रकृति है औपनिवेशिक काल के दौरान में, उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करोगे, आधार बेस आपका बन जाएगा वो। उसके बाद अजय सरकारिया से शुरू कीजिए, शिवराम से शुरू कीजिए और रवि जी को समझाइए। वहाँ पे तीनों को समझाते हुए आपका अच्छा खासा आंसर बनता हुआ चला जाएगा। लास्ट में अगर आपके लिए कुछ पेजेस बचते हैं और कुछ लगता है कि और पॉइंट ऐड करने हैं तो बसंत सबरवाल, दिव्य भानु सिंह और महेश रंगराजन को भी आप समझा सकते हो, जो आपके बुक में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर टू, जहां पे हम बात करते हैं प्रारंभिक इतिहास में पशुपालन के उदय के लिए उत्तरदायी कारण क्या थे। अब देखो, अब <clears throat> स्टार्टिंग का जो हिस्ट्री की हम बात करते हैं तो वहां पे धीरे धीरे क्या हुआ, पशुपालन होना शुरू हुआ, ठीक है। तो पशुपालन हुआ कैसे, ये क्वेश्चन दो तरीके से आता है। कल किसी स्टूडेंट ने जो हमारा The E Nub का व्हाट्सएप ग्रुप है वहां पे भी एक क्वेश्चन पुटअप किया था, जहां पे क्वेश्चन सेम था पर ये पशुपालन की जगह यहाँ पे कृषि लिखा हुआ था कि आरंभिक इतिहास में कृषि के उदय के लिए उत्तरदायी कारण क्या थे, ठीक है, किस तरह से लोग कृषि की ओर बढ़ रहे थे, किस तरह से लोग कृषि में जुड़े, इसको लेकर ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्वेश्चन दोनों सेम ही है, आंसर दोनों सेम ही है, मतलब एक तरह से बोल सकते हो ये, पर हल्का सा एक पॉइंट के कारण अलग, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, प्रारंभिक इतिहास में पशुपालन के उदय के लिए उत्तरदायी कारण क्या थे। अब पशुपालन उदय कैसे हुआ इसके बारे में बात करते हैं। तो प्राचीन मानवीय जो समाज था वो पशु का शिकार करता था। स्टार्टिंग में तो क्या था भैया, ऐसा था नहीं कि एकदम पशु को पालना शुरू कर दिया, ऐसा कुछ भी नहीं था। तो क्या था, लोग वहां पे शिकार क्या करते थे, लोग पशु का शिकार करते थे, उसी के जरिए वह अपना जीवन व्यापन करते थे शिकार करके, ठीक है। शिकार करने का मेन मोटिव क्या होता था भैया, जीवन व्यापन के लिए, भोजन के लिए शिकार करना, ठीक है। शिकार भी किनका करते थे, तो छोटे जानवरों करते थे। छोटे जानवरों का कब तक करते थे, जब तक पाषाण काल चल रहा था। पाषाण काल में छोटे जानवरों का शिकार क्यों करते थे, क्योंकि जो उनके पास औजार थी, औजार की उपलब्धता उस तरह की नहीं थी कि जिससे वो बड़े जानवरों का शिकार कर सके। पर जब वो मध्य पाषाण काल के अंदर में आते हैं तो धीरे धीरे औजार के अंदर में सुधार होता है, धीरे धीरे औजार इंप्रूव होते हैं, फिर उसके बाद वो बड़े बड़े जानवरों का भी शिकार करना शुरू कर देते हैं। अब देखो, जब धीरे धीरे वो बड़े जानवरों का शिकार शिकार करना शुरू कर देते हैं तो कुछ जानवरों को पालतू भी बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसमें सबसे पहले जानवर के तौर पे हमें डॉग, कुत्ता देखने के लिए मिलता है कि कुत्ता को उन्होंने पालतू बनाया। जब उन्होंने कुत्ता को पालतू बनाया तो उसको खाने के पर्पज से तो बिल्कुल नहीं बनाया हुआ कि उसको भोजन के तौर पर उपयोग कर सकते हैं। तो उसका मेन पर्पज क्या था कि कुत्ते को सर्वाइव करने के लिए ज़्यादा चीज़ें की जरूरत नहीं होती, जो आपका बचा खुचा है उसको खाकर वो रह सकता है, अपना जीवन यापन कर सकता है, और आपको खाना ढूंढने में और आपकी सुरक्षा में भी वो हेल्प कर सकता है, ठीक है, जिसके कारण से उन्होंने कुत्ते को सबसे पहले पालतू बनाया।
उसके बाद में वो भेड़ बकरी गाय की ओर बढ़ने बढ़ते चले गए, ठीक है। जहाँ पे भेड़ बकरी के भी साथ क्या था कि वो अपना भोजन के रूप में भी उनको उपयोग कर सकते थे, समय पड़ने पे जब भी जरूरत पड़ा तो भोजन के रूप में भेड़ बकरी गाय को खा सकते थे, ठीक है। और भेड़ बकरी को पालने में भी ज़्यादा खर्चा नहीं पड़ता था, वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर सकते थे और आराम से खाते पीते हुए रह सकते थे और उनको समय के साथ में उनका उपयोग कर सकते थे भोजन के रूप में, जिसके कारण से पशुपालन के आरंभिक दौर में देखा गया कि भेड़ बकरी को पाला गया। फिर धीरे धीरे गाय और बैल वैल जो भी थे, भैंस थे, वो उनके ऊपर स्विच होते चले गए, ठीक है। इस तरीके से पशुपालन का शुरुआत हमें देखने के लिए मिलता है। जब हम पशुपालन के समय की बात करते हैं तो भोजन के लिए कुत्तों को पालतू नहीं बनाया गया, पर भोजन के लिए भेड़ बकरी को देखा जाता है कि पालतू बनाया गया था उन्हें, ठीक है। और ये जो प्रक्रिया था एक बार में नहीं शुरू हुआ कि एक व्यक्ति ने किया और स्टार्ट हो गया, क्योंकि पशुपालन के लिए भी क्या था कि पशुपालन में दो तरह के लोग देखे गए। एक तो जो घूमतू, घूमतू क्या थे, जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते थे, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह चलते रहते थे, जिसको हम चारवाहा के तौर पे बोलते थे कि एक जगह आज यहाँ पर चरा रहा है, कल वहाँ पे जाकर खिला रहा है गाय भैंस को, ठीक है। तो एक तो इस तरह के थे। दूसरे क्या थे, स्थायी वाले, जो एक जगह रुक कर वहाँ पे करने लगे, वहाँ पे पशुपालन करने लगे, ठीक है। तो इस तरीके से धीरे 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 करके स्टेप बाय स्टेप काफ़ी हजारों सालों के अंदर में डिफरेंस पे पशुपालन की शुरुआत होती है और इस तरह से कृषि व्यवस्था की ओर अग्रसर होते हैं, ठीक है। और पशुपालन की ओर आने का रीजन भी क्या था, देखो किसी भी जंगल में व्यक्ति रह रहा है तो हमेशा तो उस जंगल में पेड़ पौधे फल फूल तो रहेंगे नहीं, हमेशा आप सभी जानवरों का शिकार कर पाओगे नहीं, ठीक है। तो उसके कारण से क्या किया गया, जब लोग एक जगह से दूसरी जगह पलायन करते थे, ठीक है, एक व्यक्ति एक जगह से दूसरी जगह पलायन कर रहा है तो उसको दूसरी जगह जा रहा था, बीच के डिस्टेंस को कवर करने के लिए कुछ खाने पीने के लिए भी तो चाहिए ना। तो क्या करने लगा कि भेड़ बकरी गाय को अपने साथ में रखने लगा। जब एक जगह से दूसरी जगह जाता था तो उसका भोजन के रूप में उपयोग भी करता था, उनको रखने के लिए ज़्यादा खर्चे की जरूरत भी नहीं पड़ती थी, तो जिसके कारण से वो पहले माने जाते हैं कि पहले ऐसे जानवर बने जिनको पालतू बनाया गया, ठीक है। समझ में आता है दूसरा क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन हमारा यहीं पर एंड होता है। इसके अंदर में भी जब आप आंसर लिखोगे तो सबसे पहले पहले आप बताओगे कि पूरा पाषाण काल का स्थिति क्या रहा है और मध्य पाषाण काल की स्थिति क्या रही है, ठीक है। उसके बाद में पशुपालन का दौर किस प्रकार से शुरुआत हुआ, आरंभिक मानव का जीवन व्यापन का तरीका क्या था पहले, ठीक है, किस तरह से वो जीवन व्यापन करते थे, किस तरह वो पशुओं की ओर अग्रसर हुए, ठीक है, किस तरह से उन्होंने पशुपालन स्टार्ट किया, पशुपालन और चारवाहा की जो चा, चराने के लिए और बढ़ने लगे, तो किस तरह से हुआ चीज़ें उसके अंदर में हम यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे और यहाँ पे हमारा नंबर अच्छा मिल जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं कि मानव तथा वनों के मध्य अंतक्रिया, ठीक है, इन अंतक्रिया के इतिहास का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब देखो मानव और जंगल के बीच में, वन जो है उसके बीच में अंतक्रिया किस प्रकार का है, इसी तरह का एक क्वेश्चन हमने लास्ट क्वेश्चन पेपर में भी किया था जो दिसंबर 2022 वाला था, जिसके अंदर में हमने हमने बात किया था ह्यूमन और जो जंगल है उनका इंटर रिलेशनशिप के बारे में बात किया था कि अंतर क्रिया क्या है, उनके आपसी संबंध किस प्रकार के हैं, ठीक है, उसके बारे में हमने बात किया था।
क्रमिक विकास की यह प्रक्रिया थी, ठीक है, जो अखेट संग्रहण और समाज से शुरू होकर जटिल औद्योगिक व्यवस्था की ओर बढ़ रहा था। क्रमिक विकास मतलब क्या होता है, जो धीरे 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 विकास हो रहा था, समय के साथ में विकास हो रहा था। तो ऐसा तो था नहीं कि पहले ही उन्होंने इंडस्ट्री खोल ली, पहले ही बड़ी बड़ी फैक्ट्री खोल ली मानवों ने, सॉरी, धीरे धीरे विकास किया ना, क्रमिक विकास किया, धीरे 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 स्टेप बाय स्टेप विकास किया। तो सबसे पहले इस इंसान ने क्या किया, मानव ने क्या किया, अखेट का जीवन व्यतीत किया। अखेट मतलब क्या, छोटे छोटे जानवरों का इकट्ठा मारना, शिकार करना, ये, ठीक है। फिर संग्रहण करने लगे, जो भी कंदमूल के फल होते थे उनको इकट्ठा करके संग्रहण करना, और इस तरह से उन्होंने अपना एक समाज का शुरुआत किया। और वहां से शुरुआत होते हुए एक जटिल प्रक्रिया थी पूरी, एकदम धीरे धीरे चेंज होना लाइफ के अंदर में, जटिल प्रक्रिया से होते हुए औद्योगिक समाज के अंदर में आते हैं और औद्योगिक समाज के रूप में स्थापित होते हैं, ठीक है। इस तरह से पूरी प्रक्रिया हम देख के चलते हैं मानव और जंगल के बीच में। पर स्टार्टिंग का जो दौर था, जो स्टार्टिंग का दौर था जहां पर मानव पूरी तरह से जंगल पे डिपेंड था, वनों पे डिपेंड था, जहां पर वो अखेट करता था, संग्रहण करता था, और उसके बाद जब वो औद्योगिक क्रांति के दौर पे जाते हैं तो वहां पे जो वनों के ऊपर निर्भरता वो धीरे धीरे कम होती चली जाती है। इस पूरी प्रक्रिया के अंदर में एक पूरे टाइमलाइन में बता रहा हूँ, जहां पर मनुष्य पहले अखेट करता था, संग्रहण करता था, और उसके बाद में एक लंबे टाइम गैप के बाद में वो अपना इंडस्ट्री खोल लेता है, मतलब औद्योगिकरण की शुरुआत हो जाता है। तो जो इस दौर की जो ये वाली चीज़ें हैं वो क्या था, पर, प्रकृति पे निर्भरता को दिखाता है कि किस तरह से ह्यूमन का निर्भरता थी प्रकृति के ऊपर में, किस तरह से अंतःक्रिया प्रकृति के ऊपर में ह्यूमन का था, वो हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं। पर जब हम औद्योगिकरण की बात करते हैं तो यहाँ पे क्या दिखाया जाता है कि जो ह्यूमन की निर्भरता थी वो धीरे धीरे समय के साथ में यहाँ पे प्रकृति के ऊपर में कम होती चली जाती है। अखेट संग्रहण काल में मानव की भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए संसाधनों के द्वारा होती थी। जो भी उनकी भौतिक आवश्यकता की पूर्ति वो प्राकृतिक संसाधनों के द्वारा ही किया जाता था। मानव के जीवन निर्वाह में वन एकमात्र प्रबंधक था, ठीक है। स्टार्टिंग के दौर में जब हम इस वाले पॉइंट की बात करें, पॉइंट ए की बात कर रहे हैं और ये पॉइंट बी, तो पॉइंट ए के अंदर में क्या जाता है कि जो आरंभिक दौर चल रहा था उसमें मानव को कोई भी जरूरत है, किसी भी तरह की जरूरत है, तो प्रकृति पर पूरी तरह से वो निर्भर था, उसी की जरूरत, उसी के उसी के ऊपर में निर्भर होकर वो अपनी जरूरतों को पूरी पूरा करता था, ठीक है। इस काल में मानव की प्राकृतिक दशा जो थी वो दया पर निर्भर थी, ठीक है, कि मतलब भगवान के ऊपर में निर्भर थी कि किस तरह से उनको मिलेगा, अगर फल फूल अच्छे हुए, फसल अच्छा हुआ तो उन्होंने पेट भरा, अदरवाइज वो ऐसे ही रहे, ठीक है। तो एक तरह से दया के ऊपर में निर्भर व्यवस्था थी, ये भी माना गया। आदि मानव आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वनों का दोहन करना स्टार्ट कर दिया ए वाले पॉइंट के ऊपर में, क्योंकि अब देखो उनके पास कोई अपना रिसोर्स तो है नहीं कि अपना खुद का खाना बनाया, खेती किया, रह लिया। तो क्या हुआ, जब वो जंगलों पर रह रहे हैं, जंगलों के अंदर में ही रह रहे हैं, तो उसके कारण से उनका वनों का दोहन करना भी उन्होंने स्टार्ट कर दिया। आरंभ में मानव मृत पशु का मांस खाता था, कंदमूल के फल इकट्ठा करता था, उसको खाता था और इसी तरीके से अपना जीवन व्यतीत करता था, ठीक है। तो ए पॉइंट के अंदर में तो यही सारी चीजें चल रही थी।
मानव विकास के साथ साथ में वनों के ऊपर में जो निर्भरता थी कम हो जाती है। अब धीरे धीरे क्या होता है, मानव ना इधर बढ़ना शुरू होता है, ठीक है, जैसे जैसे इधर बढ़ता है तो उसके ऊपर क्या होता है, वनों के ऊपर में निर्भरता कम होता हुआ चला जाता है, क्योंकि अब देखो वो औद्योगिकरण की ओर बढ़ रहा है, नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, नई नई आधुनिक तकनीक आ रही है, जिसके कारण से क्या होता है कि जो वनों के ऊपर निर्भरता है वो धीरे धीरे कम होती चली जाती है। मानव लकड़ी एवं पत्थर के निर्मित उपकरणों का औजार बनाता है और उससे भोजन पदार्थ के अंदर में वृद्धि करने के लिए सहायता होती है उनकी। किस तरह से जो औजार बनते हैं तो उससे औजार से कृषि व्यवस्था को करता है, ठीक है, शिकार कर पाता है। तो जब तक ये औजार नहीं आया था तो उस समय तक तो क्या था, वो उनके वनों पे निर्भरता बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। पर जैसे जैसे औजार आता है, जैसे जैसे वो ग्रो करते हैं, उसके बाद क्या होता है, वनों के ऊपर से निर्भरता कम होती चली जाती है। आरंभ में जो मानव था अपना जो आश्रय बनाया, जो घर बनाया, वो वृक्षों के ऊपर में बनाकर रहना शुरू किया, ठीक है। औजारों का जो उपयोग करते थे वो कंदमूल को उखाड़ने के लिए, तोड़ने के लिए, लकड़ी को चीरने के लिए, तोड़ने के लिए, ठीक है, खाल को छीलने के लिए, पशुओं का शिकार करने के लिए, इस तरीके की चीज़ों के लिए औजार का निर्माण किया। और धीरे धीरे औजार व्यवस्था से वो औद्योगिकरण की ओर बढ़ते हैं। पर इससे पहले का जब टाइम पीरियड देखोगे आप, जहां पर वनों के ऊपर में पूरी तरह से संपूर्ण निर्भरता आदि मानव का जो भी मानव थे, आरंभिक मानव थे, उनका देखने के लिए हमें मिलता है, ठीक है, समझ में आता है। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हमारा इसी तरह से सॉल्व हो जाएगा, जहां पर आप स्टार्टिंग में बताओगे कि मानव और वनों का जो इंटर रिलेशनशिप है क्या है, इंस्ट्रक्शन क्या है, किस तरह से दोनों का अंतर्क्रिया होती है वो बताओगे, ठीक है, उनका इतिहास किस प्रकार से वो एक्सप्लेन करोगे। बाद में आप जिस तरह से मैंने दो पॉइंट बताए हैं, ठीक है, कि उस समझने में आसानी रहेगा इन पॉइंटों की मदद से आपको। पॉइंट ए जहां पर मानव का पूरी तरह से संपूर्ण निर्भरता प्रकृति पे है, पॉइंट बी जब वो औजार बनाना शुरू कर चुके होते हैं, धीरे धीरे वो औद्योगिकरण विकास की ओर अग्रसर होते हैं, तब वहां पे वनों पे से निर्भरता धीरे धीरे कम होती चली जाती है। तो इस तरीके से आप पॉइंट ए और पॉइंट बी में आप आंसर को समझा सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो। चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौथे क्वेश्चन में हम बात करते हैं पर्यावरण के संसाधन के रूप में खनिजों के ऊपर में एक टिप्पणी कीजिए, ठीक है। पर्यावरण का संसाधन के रूप में खनिज किस प्रकार के हैं, तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि प्राचीन काल से ही मानव जो था खनिजों के महत्व को जान चुका था, खनिजों के महत्व से परिचित था, ठीक है। आरंभिक में जो खनिज की प्राप्ति हुई थी वो भूमि के सतह से हुई थी, जो भूमि की सतह होती है उसके ऊपर में ही खनिज मिला था। जैसे जैसे वो खनिजों का इस्तेमाल करते गए उनके लाभ के बारे में वो जानने लगे कि इसका ये बेनिफिट होने वाला है। जो खनन था एवं अनुसंधान, जो उसके रिसर्च करने लगे, उसके खनन करने लगे और धीरे धीरे इस तरह से वो प्रक्रिया जो थी जो खनिजों का इस्तेमाल का वो स्टार्ट हो जाता है। धातु खदानों से शुद्ध रूप में नहीं मिलते थे, ठीक है, उनको शुद्ध करने के लिए यौगिक मिश्रण, मतलब जो धातु मिलते थे खनिजों से जो खुदाई करके मिलते थे वो शुद्ध रूप में नहीं होते थे, ठीक है। तो उसको क्या किया जाता था, मिश्रित यौगिक रूप होता था, उसके अंदर में कई और तरह के धातु भी मिले होते थे, ठीक है, उनको शुद्धिकरण करना पड़ता था। शुद्धिकरण करने के लिए क्या किया जाता था, उच्च ताप पर पिघलाया जाता था उसे, ठीक है। जब उच्च ताप पर उनको पिघलाया जाता था उच्च ताप पर, तो उसके बाद वो उपयोग करने लायक बन पाते थे, धातु शुद्ध धातु प्राप्त होते थे, जिसका वो अलग अलग शेपों में ढालकर उनका उपयोग करते थे। खनिज एक प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाला तत्व के तौर पर उन्होंने वो तत्व था, ठीक है। एक चट्टान में दो या दो से अधिक तरह के समूहों के खनिज होते थे, ठीक है। एक चट्टान में एक विशेष खनिज काफी भिन्न मात्रा में मिलता था, अलग अलग मात्रा में मिल सकता था। ऐसा नहीं होता था कि हर बार एक ही मात्रा में मिलेगा, अगर अलग अलग चट्टानों में अलग अलग तरीके से खनिजों की मात्रा होती थी।
कुछ खनिज <clears throat> लोहे, आसमक और तांबा जैसे धात्विक खनिज भी उनको प्राप्त होते हैं, जिसके बाद वो औजार बनाना शुरू करते हैं, ठीक है। जबकि चूना पत्थर और डेला माराइट, ठीक है, अत्यधिक खनिज वर्ग में आते थे, ठीक है। जो ये लोहे जब जब सबसे पहले जैसे खनिजों के अंदर में भी देखा जाता है, जहाँ पे आदि मानव ने जिनका उपयोग किया, ठीक है, जो या फिर आरंभिक मानव ने जिनका उपयोग किया, तो तांबा और टीन का हम मान के चलते हैं, जिसके बाद कांस्य युग की शुरुआत देख लेते हैं और उसके बाद लोह युग का शुरुआत होता है, जहाँ पर लोहे का पूर्ण रूप से उपयोग किया जाता है, पूर्ण रूप से उपयोग किया जाता है। लोहे के उपयोग के बाद से माना जाता है कि मानव जीवन के अंदर में परिवर्तन आता है और यहाँ पे मानव क्या करता है, पर्यावरण संसाधनों का रूप जो खनिजों के रूप में उपयोग करना सीख जाता है, ठीक है। इनका रूप उपयोग करने का पूरा तरीका क्या था, किस तरह से उन्होंने खनिजों का उपयोग किया, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं तो नॉर्मली रहता है कि समय के साथ में धीरे धीरे उपयोग किया, धीरे धीरे और सीखते गए, उसके ऊपर में रिसर्च करते गए कि कैसे हम उपयोग करेंगे तो क्या चीज़ें हो सकती हैं, और उसके बाद एक संपूर्ण रूप से खनिजों का इस्तेमाल कर पाते हैं, ठीक है। समझ में आता है। तो यहाँ पर हमारा चौथा क्वेश्चन भी एंड हो जाता है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, फिफ्थ को हम ड्रॉप करेंगे क्योंकि उसमें टिप्पणी लिखने का है। सिक्स के अंदर हम बात करते हैं कि भारतीय दर्शन में लोकप्रिय तथा शास्त्रीय परंपराओं में पर्यावरण निरूपण की परीक्षण कीजिए। अब देखो, दो तरह की परंपराएं होती हैं भारतीय दर्शन की, जब हम बात करते हैं तो दो तरह की परंपराएं होती है। लोकप्रिय परंपराएं, लोकप्रिय परंपराएं क्या होता है, जिसके अंदर में मौखिक आधार पर हम बातें करते हैं, ठीक है। प्रचलित परंपराएं मौखिक आधार पर जो लोकप्रिय परंपराएं होती हैं, जिसके अंदर में अपठनीय विषय होते हैं जिसको हम पढ़ नहीं सकते हैं। आपकी मम्मी ने कोई किस्सा सुनाया, कहानी सुनाया तो उसको पढ़ सकते हो क्या? नहीं ना, आप सुन सकते हो, ठीक है। जिसको एक्सपीरियंस नहीं कर सकते वो आप उसको सुनकर इमेजिन करोगे, कल्पना करोगे कि किस तरह से ये चीज़ें हुई होंगी, तो लोकप्रिय के अंदर में आते हैं। दूसरा क्या होता है, वो विधिवत नहीं होता, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर में नहीं होता, प्रॉपर ढांचे के अंदर में नहीं होता, वो विधिवत तरीके से नहीं होता है, ठीक है। लोक परंपराएं इस प्रकार एक मौलिक प्रणाली की संरचना करती हैं जिसके द्वारा हम उस ज्ञान के बारे में जान पाते हैं, क्या चीज़ें हैं, किस तरीके की ज्ञान है, उसके बारे में हम बस जान पाते हैं, तो उसको हम लोकप्रिय परंपराएं कहते हैं, लोकप्रिय परंपराएं कहते हैं या फिर विचारधारा कहते हैं, ठीक है, या फिर दर्शन कहते हैं, कुछ भी आप यहाँ पे कह सकते हो, ठीक है। दूसरा आ जाता है शास्त्रीय परंपराएं, जो पठनीय रूप में होते हैं। पठनीय मतलब क्या, जिसको पढ़ सकते हो। शास्त्रीय मतलब शास्त्रीय संगीत होता है, शास्त्रीय लोग होते हैं, ठीक है, पढ़े लिखे लोग, एक तरह का समूह, ठीक है। तो लोग शास्त्रीय परंपराएं क्या होता है, जो पठनीय रूप में होते हैं, जिसको पढ़ा जा सकता है, विधिवत तरीके से होता है, जो सही तरीके से रखा होता है एकदम अच्छे तरीके से। शास्त्रीय परंपराओं में पर्यावरण को जीवन के एक अभिन्न हिस्से के रूप में देखने और सोचने पर बल दिया जाता है। जो पर्यावरण क्या है, वो जीवन का एक अभिन्न अंग है, अभिन्न हिस्सा है, ये शास्त्रीय परंपराओं में बताया जाता है। संसार, संसार की संरचना पर्यावरण के संगठनों से मिलकर बनी है, ठीक है, ये शास्त्रीय शास्त्रीय परंपराओं में बताया जाता है कि जो संसार की रचना हुई है ना, वो पर्यावरण से मिलकर हुई है, ठीक है। सब कुछ क्या है, प्रकृति है, सब कुछ क्या है, पर्यावरण है, ये बताया जाता है, ठीक है। इन्हीं में से समाज में विलय हो जाना होता है। कहते हैं कि भैया आप आए हो मिट्टी में, मिट्टी में मिल जाओगे, ठीक है, आपने गाना सुना है ना, तो इसी तरीके से यहाँ पे शास्त्रीय में भी कहा जाता है कि अतः समाज के अंदर में विलय हो जाता है। जो समाज है, संस्कार है, जो संसार है, वो प्रकृति से बना है और एक डे एक दिन ऐसा आएगा, ठीक है, कि वो प्रकृति में ही विलय हो जाएगा। तो यहाँ पे इसके बारे में बात किया जाता है शास्त्रीय परंपराओं के अंदर में, ठीक है। यहाँ पे हम आगे बात करते हैं तो कहते हैं लोक परंपराओं द्वारा समाज के बारे में जानकारी मिलती है। लोक परंपराओं से क्या होता है, हमें समाज के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है जिसके बारे में लिखित सूचना नहीं है, उपलब्ध नहीं है, ठीक है। परंपरा पर्यावरण तथा मनुष्य के बीच में संबंधों की सहजीवी माना गया इसके अंदर में। जो पर्यावरण और मनुष्य क्या है वो सहजीवी है, ये मानकर देखा जाता है, यहाँ पे चला जाता है, ठीक है, समझ में आता है। तो इसको इजीली आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो, जहाँ पे लोकप्रिय जो परंपराएं थी, जहाँ पे अपठनीय रूप से उनके जो उपलब्ध हैं, चीज़ें उपलब्ध हैं, विधिवत तरीके से नहीं है, पर यहाँ पे शास्त्रीय के अंदर में हम देखते हैं कि एक विधिवत तरीके से यहाँ पे सारी चीज़ें उपलब्ध हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन आता है, अगला क्वेश्चन हमारा आता है कि एक प्राकृतिक संसाधन के रूप में जल के महत्व को संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। अब देखो जल एक प्राकृतिक संसाधन कैसे है, ठीक है, जल एक प्राकृतिक संसाधन इसको हमें बताना है। तो देखो नॉर्मली हम बात करते हैं कि जल क्या है, एक दुर्लभ और कीमती संसाधन के तौर पे ज्ञात है। लोग आज के समय में जल को एक दुर्लभ और कीमती संसाधन मानते हैं, जबकि पृथ्वी के ऊपर में ज़्यादातर जो हिस्सा है, सेवेंटी एटी परसेंट का जो हिस्सा है वो सिर्फ जल से भरा हुआ है, ठीक है, पर फिर भी जो पीने योग्य पानी है सिर्फ एक परसेंट ही है, ठीक है। और पृथ्वी पर प्रचुर मात्रा में क्या है, जल मतलब पर्यावरण का एक घटक है, जल एक पर्यावरण का घटक और पृथ्वी पर प्रचुर मात्रा में उपलब्ध भी है, पर जो पीने योग्य पानी है सिर्फ एक परसेंट ही माना जाता है। इसके कच्चे माल के रूप में इसका उपयोग किया जाता है, जो पानी को, वाटर को कच्चे माल के रूप में इसका उपयोग किया जाता है। यह पृथ्वी पर जीवों की उत्पत्ति से लेकर जंगल के अस्तित्व को बनाए रखने में सहयोग देता है, ठीक है। मैं जिंदा हूं इसका भी कारण है पानी, और बाकी जो आसपास का वातावरण जिंदा है या फिर जो पर्यावरण जिंदा है उसका भी मेन कारण है जल, ठीक है। तो इन दोनों को बनाए रखने के लिए ये सहयोग देता है। जल एक संसाधन के रूप में संसाधन के रूप में ज्ञात है, लोगों के सामने है संसाधन के रूप में। और पृथ्वी पर पचहत्तर प्रतिशत जो क्षेत्रफल है वो जल से घिरा हुआ है। पृथ्वी का जो पचहत्तर प्रतिशत जल क्षेत्रफल जो है जल से घिरा हुआ है, जिसमें नदियां, झीलें, समुद्र और अलग अलग तरह के जो हिस्से हैं वो जल के लिए काउंट किए जाते हैं। पृथ्वी का जो जल क्षेत्र है वो सत्तानवे प्रतिशत समुद्र से घिरा हुआ है। पृथ्वी के अंदर में जितनी भी भूमि है उसका सत्तानवे परसेंट जो हिस्सा है ज़मीन का वो जल से घिरा हुआ है, ठीक है। तो पीने योग्य जो पानी है वो एक परसेंट ही है। तो किस तरीके से साधन के रूप में हम लोगों के सामने ज्ञात है उसके बारे में यहाँ पे क्वेश्चन आता है। नॉर्मल सिंपल से आप उसको आंसर दे सकते हो कि किस तरह से कृषि के लिए उपयोगी है। आरंभिक दौर में अगर कृषि नहीं होता, देखो जल नदी के ऊपर में ही जो जल है उसका <clears throat> यहाँ पे जल संसाधन की जब हम बात करते हैं तो नॉर्मल सिंपल से क्या जाता है कि जल का किस तरह से उपयोग होता चला गया, किस तरह से उसका इंपॉर्टेंस रहा ह्यूमन के अंदर में। जल नहीं होता तो जो कृषि व्यवस्था आज हमें देखने के लिए मिलती है वो शायद कृषि व्यवस्था होती नहीं।
जो आरंभिक मानव का दौर शुरुआत हुआ, किस तरह से उन्होंने विकास किया, अगर जल नहीं होता तो शायद वो विकास भी नहीं कर पाते। रीज़न उसका ये रहता कि उनके पास विकसित होने के लिए जल जैसी व्यवस्था नहीं होती, वो आगे एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल नहीं कर पाते, अपना जीवन व्यापन के लिए जल का आधार नहीं बना पाते, और जितने भी जो सभ्यता पनपी वो सारी जल के आसपास में पनपी, नदियों के आसपास में ही पनपी, तो उस तरह की कभी भी सभ्यता नहीं हो पाती। तो इस तरह से इंपॉर्टेंस जो है जल के वो बता सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ पे जल को सिर्फ एक टिप्पणी लिखनी है जल के ऊपर में, आप ये समझ के चलो आप पहली दूसरी क्लास में आ चुके हो, यहाँ पे जल के ऊपर में एक निबंध लिखना है, यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंस को समझाना है कि क्या इंपॉर्टेंस होता है जल संसाधन का एक प्राकृतिक रूप में। यह आठवां क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा पेचीदा सा क्वेश्चन है, इसको हमें समझते हैं। एक्स सूट क्या होता है और इन सूट क्या होता है, इसको संरक्षण को हमें समझाते हैं। देखो इस समय का जो दौर चल रहा है वो जैव विविधता का दौर माना जाता है, ठीक है, एक तरह से जैव विविधता का दौर है। जैव विविधता होता क्या है, तो जहाँ पर अलग अलग जो पर्यावरण के अंदर में जो जीव जंतु में मौजूद हैं, जो उपलब्ध हैं, ठीक है, उनको हम जैव विविधता के अंदर में काउंट करते हैं। और आपने लास्ट वीडियो जो मैंने बताया था उसके अंदर मैंने आपको समझाया था कि जैव विविधता किस तरह से नुकसान कर रहा है, किस तरह से लोग जो जीव जंतु है धीरे धीरे विलुप्त होते जा रहे हैं, गायब होते जा रहे हैं, वैनिश होते जा रहे हैं, खत्म होते चले गए, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या है और उसको हम किस तरह से संरक्षित कर सकते हैं। तो संरक्षित करने के लिए दो चीज़ें लाई गई जिसको हम कहते हैं एक्स शूट और इन शूट, ठीक है। एक्स शूट और इन शूट क्या होता है, तो देखो किसी भी जीव जंतु का एक परिस्थितिक होता है, पर्यावरण होता है, एक परिस्थिति होता है, एक परिवेश होता है जिसके अंदर में वो अपना जीवन व्यापन करता है। एक मछली है तो उसका परिवेश क्या है कि वो जल में ही रह सकता है। कुछ मछली होती है वो समुद्र में ही रहती है, कुछ मछली होती है कि वो जमीन जल के एकदम तल पे रहती है, कुछ मछली होती है कि वो गंदे पानी में भी रह लेती है। तो सबका क्या है कि अपना परिवेश है, ठीक है। साफ गंदे पानी वाले को साफ में रखोगे तो रह नहीं पाएगी, ठीक है, साफ वाले को गंदे में रखोगे तो नहीं रह पाएगी। तो सबका एक अपना परिवेश है, ठीक है। तो यहाँ पे एक्सूट और इंसूट में क्या हुआ कि किसी भी अगर जीव जंतु को उसके परिवेश से बाहर निकालकर उसको संरक्षित करने की कोशिश की जाती है तो उसको एक्सूट कहते हैं। और सेम टाइम पर मतलब जब इसी प्रक्रिया को उल्टा किया जाता है, किसी भी जीव जंतु को उसके परिवेश में रखकर उसको संरक्षित करने की कोशिश की जाती है तो उसको इंसूट कहा जाता है। अब सबसे पहले एक्सूट का अगर एग्जांपल देखें तो किस तरह से हम उनको एक्सूट को संरक्षित कर सकते हैं, तो जैव एवं वनस्पति उद्योगों की स्थापित करके अलग अलग तरह के जो जंगल बनाकर, ठीक है, उसके थ्रू हम स्थापित कर सकते हैं। शोध केंद्र और एक्वेरियम जैसे चीज़ें बनाकर, संस्था बनाकर हम उसको संरक्षित कर सकते हैं। इन विट्रो तकनीक का तथा जीन बैंक और सील लैंड जैसे बनाकर, जो सील लैंड होते हैं चारों तरफ से बंद बंद लैंड होते हैं, उस तरह के लैंड बनाकर, जमीन बनाकर, पर्यावरण उद्यान बनाकर उस तरह से हम संरक्षित इसको कर सकते हैं, ठीक है। विलुप्त हुए प्रजातियों को बाहरी परिवेश में पुनर्स्थापित कर सकते हैं, बाहर लाकर उनको अच्छे तरीके से रखकर उनको संरक्षित करके जब वो एक से दो चार हो जाए फिर उसको हम वापस छोड़कर इस तरह से संरक्षित कर सकते हैं। इन शूट वाले में क्या आता है, किस तरह संरक्षित कर सकते हैं, तो राष्ट्रीय उद्यान और सेंचुरी जैसे चीज़ों को स्थापित करके, ठीक है, संरक्षित एवं सुरक्षित वनों का निर्माण करके, नेचर रिजर्व जैसे जो फॉरेस्ट होते हैं उनका इस्तेमाल करके, बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाकर वहाँ पे हम उनको संरक्षित कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम जीव जंतुओं को संरक्षित कर सकते हैं। जैव विविधता के अंदर वाले चैप्टर के अंदर में एक क्वेश्चन आता है एक्सूट और इंसूट। अगर जो स्टूडेंट इस क्वेश्चन को नहीं पढ़ा है तो गारंटी है कि इस क्वेश्चन का आंसर वो अपने आप नहीं दे पाएगा, नहीं लिख पाएगा।
अगला क्वेश्चन आता है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पर्यावरण संसाधनों के पैटर्न से संबंधित। पैटर्न पैटर्न क्या होता है? तो पैटर्न मतलब क्या होता है कि किसी भी चीज़ के ऊपर में अपना अधिकार स्थापित कर लेना। देखो ये पूरा जो क्वेश्चन है ना, ये औपनिवेशिक दौर का क्वेश्चन है। एक ऐसे टाइम पीरियड को यहाँ पे डिफाइन करता है कि जिस टाइम पीरियड के अंदर में ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के अंदर में आ रखी थी और ईस्ट इंडिया कंपनी उस टाइम पे ग्रो कर रही थी, बाकी जो देश थे वो ग्रो कर रहे थे क्योंकि औद्योगिकरण का दौर भी शुरुआत हो चुका था। तो वहाँ पर एक कानून लाया गया जिसको हम पेटेंट कानून बोलते हैं। इस कानून के अंदर में क्या हुआ कि अगर किसी ने कोई चीज़ का आविष्कार किया तो उसको उसने क्या किया, पेटेंट करवा लिया कि भैया ये वाला आविष्कार तो मेरा है, मेरे से पूछ पूछे बिना आप इस चीज़ का उपयोग नहीं कर सकते। तो जो विकसित देश थे उन्होंने सबसे पहले पहले आविष्कार कर लिया, उन्होंने हमारे संसाधनों का उपयोग भी किया, उन्होंने उन चीज़ों को पेटेंट करवा लिया। अब उन्होंने पर्यावरण के महत्व को समझा कि इस तरह से ऐसे ऐसे चीज़ें हैं। जब हमारी बारी आई उपयोग करने की तो उन्होंने कहने लगे कि भैया ये तो आप यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है, इसके ऊपर में तो हमारा अधिकार है। तो इस तरह की चीज़ों को पेटेंट कहते हैं। तो पर्यावरण संसाधनों के ऊपर में पेटेंट का क्या प्रभाव रहा, किस तरह से चीज़ें चलती हैं, वो आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है, ठीक है। इजी क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। आप नॉर्मल मान के चलो, एक ऐसा दो मतलब क्या होता है <clears throat> कोई व्यक्ति है, कई बार एक एग्जाम्पल यहाँ पे ना बड़ा बेकार एग्जाम्पल है पर एक समझ के चल सकते हैं। हम कई बार अपने जो हमसे छोटे होते हैं हम उनको कहते हैं कि बेटे अगर नहीं पढ़ोगे तो आप आगे चल के ये होगा वो होगा, आप ये आगे सक्सेसफुल नहीं हो सकते, ठीक है, आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, भीख मांगोगे, ये मांगोगे, बहुत फलाना ठिकाना, पचास तरह की चीज़ें हम बोलते हैं, ठीक है, बोलते हैं, ठीक है। और यही सारी चीज़ें, सेम चीज़ें ditto copy paste control C control V करके हमें भी बोला गया था, ठीक है, हमने उन चीज़ों को नहीं सुना, फिर हम उन चीज़ों को आगे कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं, ठीक है। तो सेम चीज़ यहाँ पे ही होता है। तो ये जो पर्यावरण का होता है ना पेटेंट वाले के, उसके अंदर में क्या होता है कि पहले उन्होंने उन चीज़ों का उपयोग कर लिया अच्छे से, ठीक है, पहले उन्होंने अपनी ज़िंदगी के मज़े ले लिए, ठीक है, उसके बाद में उनको समझ में आ गया, बुद्धि आ गया, भैया ये ऐसे करेंगे तो गड़बड़ होगा, वो ऐसी छोटे मोटे काम कर रहे हैं, ठीक है, उसके बाद में उनको समझ में आ गया कि भैया ये करेंगे करेंगे तो गड़बड़ होगा, फिर वो अपना ज्ञान आगे दूसरे पे थोप रहे होते हैं कि इस तरह करोगे तो ये होगा, ठीक है। तो सेम ये पर्यावरण संसाधनों के अंदर में जो पैटर्न का जो व्यवस्था था वो भी इसी तरीके से वर्क करता है। जो विकसित देश थे उन्होंने क्या किया, सबसे पहले पर्यावरण का दोहन करना स्टार्ट किया, पर्यावरण का मिसयूज़ किया, सही तरीके से यूज़ करने के बाद, अच्छे तरीके से मिसयूज़ करने के बाद जो उनको समझ में आया कि पर्यावरण नुकसान कर रहा है अब यहाँ पर, ठीक है, तब उन्होंने इन तरह के कानून लाए, ठीक है, जिसके बाद पेटेंट जैसे कानून लाने के बाद जो अविकसित देश थे, ठीक है, जो विकासशील देश थे, उसके ऊपर में इस कानून को थोपा गया, जिनको पर्यावरण का उपयोग करने से रोका गया, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें चलती हैं। दोस्तों यहाँ पे हमारा एक क्वेश्चन पेपर खत्म होता है, वीडियो यहाँ पे एंड होती है। एंड वीडियो के लास्ट में मैं आप सभी व्यूअर से एक रिक्वेस्ट करूँगा, आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें। जो भी आपके आसपास में MA History का कोई स्टूडेंट है, अगर उसके वो किसी तरह का डाउट है, वीडियो देखना है, तो हमारे The E Nub channel को सजेस्ट करें। अगर आपको हमारे व्हाट्सअप ग्रुप से जुड़ना है तो आप डायरेक्टली कमेंट करें और डायरेक्टली लिंक मैं वहाँ पे कमेंट बॉक्स में डाल दूँगा, तो वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं।
लास्ट और इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, अभी The E Nub के ऊपर में कुछ वीडियोस को हमने ओनली मेंबर किया है, जहाँ पे आप बिना ज्वाइन किए हमारे चैनल का बिना मेंबरशिप लिए नहीं देख सकते उन वीडियोस को, ठीक है। उन वीडियोस को देखने के लिए आपको मेंबरशिप लेने की जरूरत पड़ेगी और वो वीडियो ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से हेल्प कर सकते हैं अच्छे नंबर लाने में। अभी तो कुछ वीडियोज़ हैं, बट आने वाले समय में ज़्यादातर वीडियोज़ को हम ओनली फॉर मेंबर करने वाले हैं। तो मैं आप सभी व्यूवर्स से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप भी अपना मेंबरशिप जरूर लें। The E Nub के साथ में ज़्यादा महंगा है नहीं, 59 रुपीज़ के अंदर में आप मेंबरशिप ले सकते हैं वन मंथ का, ठीक है। यूट्यूब पे आप यूपीआई के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं, कोई चीज़ें हैं नहीं उसमें ज़्यादा डिफिकल्ट, आप इजीली ले सकते हैं और यूज़फुल होंगे आपके लिए वो वीडियोस, यूज़फुल होगा आपका 59 रुपीज़। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं अपना वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर कोई और भी वीडियो के सजेशन हो तो kindly drop the message, I will make that video. Bye bye, take care, all the best.